हेलो फ्रेंड्स, मॉर्निंग में बच्चे को टिफ़िन देना हो तो आप क्या बनाएँ आपको समझ नहीं आ रहा है और बच्चे टिफ़िन फिनिश करके भी लाए और हेल्दी भी हो, तो आज हम आपको बहुत ही अच्छी रेसिपी लेके आए। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। उसके लिए मैंने थोड़ा सा कढ़ाई में तेल डाला है, उसमें जीरा डाला है और हींग डाली है। तेल मैंने हाफ टेबल स्पून के करीब डाला है और जीरा भी हाफ टेबल स्पून के करीब डाला है। उसके बाद एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और प्याज डालने के बाद अच्छे से कुछ सेकंड हमें मिक्स कर लेना है। उसके बाद हरी मिर्ची, अगर बच्चे के टिफ़िन में देना हो तो हरी मिर्ची को आप स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद हल्का हल्का भून लेंगे, बहुत ज़्यादा इसका कलर नहीं चेंज करना है। फिर वन फोर टेबल स्पून हल्दी powder, red chilli powder half table spoon और गरम मसाला हाफ टेबल स्पून, इन सारी चीज़ों को डाल के मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हरा धनिया डालेंगे। यहाँ पे मैंने हरा धनिया डाल के फिर से हमें अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो मैं यहाँ पे तीन से चार उबले हुए आलू ले रही हूँ। तो इस काम को आप रात को भी कर सकते हैं। आलू को रात को उबाल के रख दीजिए। तो उसके बाद इसमें नमक डालेंगे और अच्छे से इसको मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। यहाँ पे आलू का मसाला हमारा बनके तैयार हो गया है। अब गैस को बंद करके एक प्लेट में निकाल लेंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है आगे के प्रोसेस में चलते हैं। यहाँ पे मैंने सूजी लिया है एक कप, मोटा पतला जो हो आप ले सकते हैं। उसके बाद क्या करेंगे, इसके अंदर जितना मैंने सूजी लिया उतना ही हमें छाछ डालना है। आप छाछ की जगह दही का भी यूज कर सकते हैं, दही और पानी दोनों का ही। उसके बाद हमें इसका अच्छा सा पेस्ट तैयार करना है और एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेना है। उसके बाद इसमें बहुत कम मसाले पड़ते हैं, तो हाफ टेबल स्पून जीरा पाउडर और थोड़ा सा नमक डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। उसके बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही कम मसालों में बनता है, तो यहाँ बहुत ही कम मसाला डाला है और बहुत ज़्यादा हेल्दी बन के तैयार होता है। यहाँ पे मेरे पास सैंडविच मेकर है, अगर आपके पास ये नहीं हो तो आप तवा का भी यूज कर सकते हैं। और थोड़ा सा यहाँ तेल डालेंगे, उसके बाद चारों में हमें इसके अंदर डाल देना है। इस तरह से सैंडविच का डिज़ाइन बना रहे हैं, आप गोल भी बना सकते हैं, जैसे आप आकार चाहते हैं वैसा बना सकते हैं। तो मैंने चारों में भर दूंगी। तो यहाँ पे इस तरह से भरेंगे। अगर आप छोटा सैंडविच बनाना चाहते हैं तो कम भरे, अगर बड़ा बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा भरे। तो मैं यहाँ पे बड़ा बड़ा बना रही हूँ। चारों में भरने के बाद थोड़ा सा ऊपर से तेल डालेंगे। उसके बाद हमें बंद कर देना है, पाँच मिनट के लिए छोड़ देना है। पाँच मिनट में बहुत अच्छे से पक जाता है, सूजी जल्दी पकता है। देखिए अच्छे से ये पक चुका है। तो हम जो आलू का मसाला तैयार किए थे इसके ऊपर हमें लगा देना है। जिसे हम सैंडविच में फैलाते हैं इसी तरह से हमें फैला लेना है। एक में मैंने लगा लिया और उस साइड भी एक में लगा लिया है। अब एक के ऊपर हमें एक इस तरह से रख देना है। तो इससे क्या होगा कि हमें ऐसा फीलिंग आएगा कि हम सैंडविच खा रहे हैं, हेल्दी भी है और ब्रेड का भी नहीं है। उसके बाद दो मिनट के लिए फिर से छोड़ देंगे। देखिए अच्छे से सेट हो चुका है।
अब इसे एक प्लेट में निकालेंगे। इसी तरह से हम सारे बना लेंगे और इसको मैं टमाटो सॉस के साथ सर्व करूँगी। आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।